इस्राइल और सायुक्त अरब आमीराथ यूई ने एक सांती समझोता किया है जिसके तहट दोनों पच्छों के बीच ना केवल राजनेक संबन बनेगे बलकि इस्राइल और यूई के संबन बहुत अच्छे हो जाएंगे इस्राइल ने या कहकर प्रतिकिरिया दी है कि या वेश्ट बैंक के एक बड़े छेतर में इस्राइल का विस्तार करेगा अमेरिकी राश्पती डोनाल्ड टरंप ने खुद एक ट्विट में घोशनक किया है कि इस्राइल के प्रधान मंत्री बेंजमेन नेतनियाहू और आबुदाबी के क्राउंस प्रिंस मुहम्मद बिन जायद ने एक सांती समझोता किया है एक संयुत बयान में ट्रंप ने कहा कि ये एक मील का पत्था साबित होगा ये समझोता मिडल इस्ट में सांती प्रक्रिया को बढ़ाएगा इस फैसले के बाद मुस्लिम दुनिया में काफी गुसा है लोग यूई इसराइल और अमेरिका का काफी विरोध कर रहे हैं तो वहीं इस समझ में तुर्की के राजपती रजजब तयब एर्दगान भी यूई की तीखी आलशना करते हुए नजर आ रहे हैं तुर्की के राजपती एर्दगान ने यूई की आलशना करते हुए कहा कि इसराइल के साथ समझोते पर इतिहास और दुनिया के लोग यूई के दोहरे रवये को कभी नहीं भूलेंगे यूई ने अपने फायदे के लिए फिलिस्तीनी लोगों को धोगा दिया है उन्होंने कहा फिलिस्तीन के खिलाफ कारवाई करना आसान नहीं है हम ऐसा नहीं होने देंगे अब जब फिलिस्तीन आबुधाबी में अपने दूतावास को बंध कर रहा है और अपने करमचारियों को वापस बुला रहा है तो उन्होंने कहा तो मैंने भी अपने विदेश मंत्री से कहा है कि हम भी ऐसा ही करेंगे क्योंकि हम फिलिस्तीनी लोगों के साथ खड़े हुए ह हमने फिलिस्तीन को कभी किसी को निगलने नहीं दिया है और नहीं निगलने देंगे या ध्यान दिया जाना चाहिए कि इस समझोते के बाद संयुक्त अरब अमिरात और इसराइल के बीच राजनेक संबंद स्थापित होंगे और मिस्र और उर्दन के बाद युवई एक ऐस अरब मुलकों में से हो जाएगा जिनों ने नाजायज इसराइल को तस्लीम किया है आपको बता दे कि अमेरिकी राश्पती रुलान ट्रम ने इस सांती समझोते पर महात्पूर भूमी का निभाई है और इस समझोते की जवाब में इसराइल ने फिलिस्तीन में बड़े वे दोनों देशों के बीच संबंद बैतर हो जाएगा जो कि युवाई ने अपने फायदे के लिए किया है और फिलिस्तीनियों को फीट पर एक ठूरा भूपा है आपको बता दें कि तुर्की के बाद इरान के राश्पती हसन रूहानी ने इसराइल के सांती समझोते और इसकार नहीं होगा युवाई ने फिलिस्तीनी लोगों की भावनाओं को आहत किया है वह फिलिस्तीन के राश्पती महमूद अब्बास ने भी युवाई के इस फैसले के बाद काफी गुस्सा व्यक्त किया है और फिलिस्तीन के साथ सा दुनिया भर के मुसल्मां अक्सा के बाहर की है जो ये दर्सारा है कि लोगों में युवाई के खिलाफ कितना गुस्सा है आपकी इस खबर पर क्या राय है कमेंट निकर के जरूर बता है ठैंक्स वर वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब टीवी अलाइग झाले तो जाओ कर रो बता है प्लाइब क्या है